नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम करने जा रहे हैं Grammar पार्ट। इस वीडियो में मैं आपको Grammar पार्ट दिखाने जा रही हूँ, जो हमने पहले मैंने ऑनलाइन आके आपको फर्स्ट लेसन के पीछे जो भाषा सज्जता में Grammar दिया हुआ था वो किया। तो उसमें हमने वचन परिवर्तन, उपसर्ग प्रत्यय आदि किए थे। आज हम थर्ड लेसन के पीछे जो भाषा सज्जता सज्जता में लिंग परिवर्तन दिया गया है वो करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो के द्वारा ही मैं आपको Grammar करवाने जा रही हूँ। तो इसमें आप पत, आपको पता है स्त्रीलिंग पुल्लिंग क्या होता है। स्त्री पुल्लिंग को स्त्रीलिंग में परिवर्तित किया जाता है और स्त्रीलिंग को पुल्लिंग में। तो इस तरह के शब्द भी हमने पढ़े हैं। तो अब आइए इसके बारे में देखें। तो इसमें पहला वर्ड हमारा है देवर, देवरानी, सेठ, सेठानी, रुद्र, रुद्राणी, जेठ, जेठानी, नौकर, नौकरानी, इंद्र, इंद्राणी। तो इस अकारांत पुल्लिंग शब्द के अंत में आनी शब्द लगने से स्त्रीलिंग बनता है। तो अब आगे देखें, भाग्यवान, भाग्यवती, बलवान, बलवती, रूपवान, रूप्यवती, पुत्रवान, पुत्रवती। तो इस अकारांत इस प्रकार के पुल्लिंग शब्द में अंत में तो वान का वती करने से स्त्रीलिंग बनता है। तो आगे बुद्धिमान, बुद्धिमती, श्रीमान, श्रीमती। तो इस प्रकार के अंत में मान का मती करने से स्त्रीलिंग बनता है। तो अब आगे देखें, नेत्रा, नेत्री, अभिनेत्री, अभिनेता, अभिनेत्री, कर्ता, कर्त्री, विधाता, विधात्री। इस प्रकार पुल्लिंग के अंत में ता का त्रि करने से स्त्रीलिंग बनता है। तो अब रोगी, रोगिणी, वाहन, वाहिनी, स्वामी, स्वामिनी, सौभाग्यशाली, सौभाग्यशालिनी। तो इस प्रकार शब्द के अंत में नी जोड़ने से स्त्रीलिंग बनता है और प्रत्यय लगाने से पहले मूल शब्द को इकारांत में बदलना होगा। अब फूलदान, फूलदानी, चायदान, चायदानी। तो इस प्रकार पुल्लिंग शब्द के अंत में ई जोड़ने से स्त्रीलिंग बनता है। वर, वधू, पति, पत्नी, विधुर, विधवा, विद्वान, विदुषी, सास, ससुर, ननन, नंदोई, सम्राट, सम्राज्ञी, साधु, साध्वी, नर, नारी। तो इस ऊपर जैसे कई शब्द ऐसे भी होते हैं जिनका लिंग परिवर्तन करने के लिए शब्द का पूर्ण परिवर्तन करना पड़ता है।
तो इस तरह के शब्द जो है वो भी आते हैं। तो उदाहरणों के लिए हम यहाँ पर एक एक्सरसाइज दी गई है जिसका लिंग परिवर्तन हमें करना है। तो पहला शब्द है साधु, तो जिसका हमने आगे पढ़ा है साध्वी, कुत्तिया कुत्ता, युवक युवती, पुत्र पुत्री, पड़ोसिन, ये यहाँ पर स्त्रीलिंग शब्द है, अब इसको हम पुल्लिंग में बदलेंगे तो पड़ोसी, बाग बागिन, ठाकुर ठकुराइन, संन्यासी सन्यासिन, सम्राट सम्राज्ञी, वर वधु। तो ये सारे शब्द मैंने आपको जब तीसरे लेसन का पीडीएफ भेजा था तब सारे लिख के भेजे हैं मैंने आपको, तो इसे दूसरी बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब इससे आगे हम अब चौथे लेसन का ग्रामर करेंगे, जिसमें हमें भाषा सज्जता में हमको संज्ञा करने के लिए कहा गया है। तो संज्ञा आप जानते हैं कि संज्ञा यानी नाउन, नाउन जो है आपने किया है, सेवन्थ में भी पढ़ा है कि संज्ञा किसे कहते हैं, किसी स्थान, वस्तु या जगह के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो अब आप संज्ञा के बारे में भी सीख चुके हैं, इंग्लिश में भी आपने नाउन के बारे में पढ़ा है। तो यहाँ पर कुछ एक्सरसाइज है। तो निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा ढूंढकर उसका भेद बताइए। तो सोना कीमती धातु है, तो सोना वस्तु का है, धातु है, तो सोना और धातु के नीचे अंडरलाइन करेंगे। गंगा पवित्र नदी है, गंगा नाम है और नदी है, तो नदी और गंगा के नीचे अंडरलाइन करेंगे। उमंग दौड़ रहा है, उमंग नाम है, दौड़ रहा है क्रिया है, तो उमंग के नीचे हम अंडरलाइन करेंगे। फिर दल जा रहा है, तो दल यानी झुंड, झुंड के नाम समूह बन रहा है, तो यहाँ समूहवाचक संज्ञा बन रही है, तो दल जो है वह संज्ञा है। राजेश भय के कारण जंगल में नहीं गया, राजेश नाम है, भय से भय वाली फीलिंग आती यानी भाववाचक संज्ञा है, तो भय भी संज्ञा है, और जंगल स्थान का नाम है, तो वह भी संज्ञा है। तो इस तरह से निम्नलिखित विधान पढ़िए और समझिए। जयेश ने कीर्ति को साड़ी दी, अब जयेश ने कीर्ति को साड़ियाँ दी। बगीचे में एक लड़का है, बगीचे में कई लड़के हैं। यहाँ पर एक वचन का बहुवचन में परिवर्तन किया गया है। तो उपरोक्त वाक्यों के पढ़ने से पता चलता है कि वाक्य में साड़ी से साड़ियाँ, दूसरे वाक्य में लड़का से लड़के हो गया, यानी एक वचन का बहुवचन हुआ। तो अब आप इसी तरह निम्नलिखित एक वचन वाक्य को बहुवचन में रूपांतरित या परिवर्तन कीजिए। मुझे लुटेरे का डर था। मुझे लुटेरे का डर था। मुझे का हम, हमें लुटेरे का यानी लुटेरों का डर था। हमें लुटेरों का डर था। पक्षी ने उड़ान भरी। पक्षियों ने उड़ानें भरी। पक्षी ने, पक्षियों हो जाएगा, उड़ान का आप उड़ान रहने देंगे तो भी चलेगा। पक्षियों ने उड़ान भरी। तो उसने मुझे मिठाई दी। उसने कहा, उन्होंने मुझे कहा, हमें मिठाइयाँ दी। उन्होंने हमें मिठाइयाँ दी। इस तरह से हम इसका बहुवर्तन, बहुवचन में परिवर्तन कर सकते हैं। अब नीचे देखिए, भाववाचक संज्ञा का हम जातिवाचक संज्ञा में किस तरह से रूपांतर करना है। तो निम्नलिखित वाक्य पढ़िए और गाढ़े काले शब्दों को समझिए। तो यहाँ पर भाववाचक संज्ञा है, बच्चे प्रार्थना करते हैं, बच्चों की प्रार्थनाएँ बेकार नहीं जाती। नदी की चौड़ाई अधिक है, भारत में नदियों की चौड़ाइयाँ अधिक हैं। तो इस तरह से उपरोक्त वाक्य पढ़ने से पता चलता है कि पहले वाक्य में गाढ़ा शब्द प्रार्थना था जो भाववाचक रूप में था, और उनके साथ दिए वाक्य में प्रार्थना को ए प्रत्यय लगाने से प्रार्थना शब्द जो है वो संज्ञा जातिवाचक संज्ञा बन गई। तो इस तरह से हम भाववाचक संज्ञाओं का प्रयोग सदा सदैव एक वचन में करते हैं और बहुवचन में प्रयुक्त किए जाने पर ये जातिवाचक संज्ञाओं का रूप ले लेती है। उपर्युक्त उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित वाक्यों में से रेखांकित भाववाचक संज्ञाओं को जातिवाचक संज्ञाओं में परि संज्ञा में परिवर्तित करके वाक्य फिर से लिखिए। तो विज्ञान ने दूरी को कम किया है, तो विज्ञान ने दूरियों को कम किया है। नदी की लंबाई अधिक है, नदियों की लंबाइयाँ अधिक हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम ये हमारा Grammar पार्ट पहला है जो मैं यहाँ पर आपको समझाया, आपको समझ में भी आया होगा। इसमें से आपको कुछ भी लिखना नहीं है, लेकिन ये सिर्फ समझना है जो आपके दूसरे यूनिट टेस्ट में पूछा जा सकता है, तो सिर्फ आपको लर्न करना है।